तो आप सबका सौगत है अपने चैनल डूर में दोस्तों बहुत से बच्चों के जो केरी आई है वो इससे रिलेटेड है कि जो ड्रग लाइसेंस है उसको कैसे रिन्यू कराना है यह वो फर्स टाइम रजिस्टेशन करा रहे हैं तो वह वहाँ पर क्या स्टेप ले ताकि उनक के लिए फिलाल दोस्तों करनाट का स्टेट ऑफ फार्मिसी काउंसिल का मैं यहां पर वीडियो ला रहा हूं और आपको बता रहा हूं कि इस पर आपको क्या करना है सिंप्ली दोस्तों अभी यहां पर ओफ लाइन नहीं लिये जा रहा है जैसे कि आप पड़ सकते हो अज़ प्रिकोशनेरी मेसर प्रेविट इसप्रेद अव गुविट-19 ते फिचिकल सब्मिशन अफ फ्रेश दूप्लिकेशन अप्लिकेशन फॉर्म और दोक्यमें शरुंडरिग उडिजिनल चर्टिफिकेट पोर इस अच्टिफिकेट विल नोट बी एक्सेप्टेट इसी भी क्वेरी के लिए आप कॉल कर सकते हैं 0804670980080080028999 लास्ट में आप लगा सकते हैं यह सारे ही नंबर उनके मिलेंगे पर लगाना है आपको चार बज़े से लेगे पांच बंदरा पीम तक ही अगर आप मेल से कोई क्वेरी करना चाहते हैं तो यह भी आप नोट अरिजी अडरेड जीमेल.com ठीक है अब दोस्तों इनकी जो वेबसाइट है वो है के सपी सी डी आई सी डाट कॉम इसको आप जैसे ही खोलोगे दोस्तों आपके सामने ये पेज उबर के सामने आ जाएगा अब आपको यहां पर दोस्तों कुछ नहीं करना है सिंप्ली अगर online renewal पर click करके इसको भर सकते हैं अगर आपके name की spelling में कोई problem है तो आप name chain पर जाएए अगर आपको ई-certificate चाहिए जितने भी document submit करके तो दोस्तो ई-certificate यहां से लेबल हो जाएगा duplicate certificate हो जाएगा फिर दोस्तो आपका transfer अगर आप कराना चाहते एक state से दूसरे state में तो वह भी यहां पर अवलेबल है ठीक है तो यह सारे ही आपके सामने mode दिखाए दे रहे हैं जिसके थुरू आपको यहां पर करना है अब दोस्तो जो करनाट का state pharmacy council है उनकी एक यह बात अच्छी है कि यहां पर जो भी candidates registered है उनका आप लिस्ट देख सकते हो यह देख सकते हो कि कब उनका expire होगा कब आपको renewal कराना है जिससे कि आप देख सकते हो कि यह रिजिस्टर फार्मसिस लिस्ट लिखा हुआ है list of pharmacists on the roles of करनाट का state pharmacy council चलिए उसको क्लिक करके देखते हैं तो दोस्तों अब आपके सामने देखिए renewed pharmacist आ गया restored pharmacist आ गया fresh registration आ गया ठीक है तो इन सब की list यहां पर है जिनका 31st March 2021 के पहले renew हो चुका है वो यहां पर देख सकते हैं view list पर उन्हें क्लिक करना है और इसमें जितने भी यहां पर candidates हैं जिनका 31st March 2021 के पहले हो चुका है उसकी list दोस्तों यहां पर खुलके आ जाएगी इसी तरह दोस्तों आप restored pharmacist का देख सकते हैं और इसी तरह आप fresh registration का भी देख सकते हैं अब देखिए दोस्तों यहां पर renewed pharmacist list आ गई ठीक है तो आप इसमें search कर सकते हो कब तक इनका validity है यह सारी चीजे हैं वह लोग भी अपनी list यहां के जरूर देखें कि list में उनका नाम है की नहीं और अगर वहां पर उनका नाम नहीं है तो उनको करना क्या है कि तुरंत यह चीज़ जो मैंने आपको toll free number बताया उसमें उनको बताना पड़ेगा अब दोस्तों होता क्या है कि बच्चे इस च जाते हो वहां पर license लेने के लिए तो आपका domicile मांगा जाता है तो जिस state का domicile में जिस state में आप रह रह रहे हो आपके पास domicile होँ हो तो दोस्तों उस state से ही आपको apply कराना होता है अब जिस state में आप practice करना चाहते हो मिस license करना चाहते हो, वहाँ पे आप अपना खोलना चाहते हो, तो वहाँ पे आप ट्रांसफर करा सकते हैं, तो उसको ट्रांसफर कराने के लिए दोस्तों आपको इस option पर क्लिक करना पड़ेगा. application for transfer of registration from other state, ठीक है, तो दूसरे state से आप करनाटका में आना चाहते हो, तो यहाँ पे क्लिक करके, यह सारी details आपको भरनी होगी, step 1, step 2, step 3, step 1 में दोस्तों, आपका mainly यहाँ पे details है, personal information है, और address है, address बहुत जरूरी होता है दोस्तों, address कोशिश करिएगा कि वहाँ पे गलत नहो आपका residential address, permanent address, जैसा कि अधार passport, water ID में लिखा है, वही permanent address, यह सारी चीज़े आपको डालनी है, इसके बाद दूस्तों, step 2 आता है, जहाँ पे कुछ आपको documents upload करने है, step 3, जहाँ पे आपको fees वगारा pay करनी है, तो इस तरह करके, आप घर बैटे इस चीज़ को कर सकते हो, औ और अब आपको वहाँ पे जाने की जरूरत नहीं है, यह चीज़ आप दिहान रखिएगा कि अभी जाने जरूरत नहीं, यह सारी चीज़े online कर दी गई है, तो यह अच्छा step है government की तरफ से, तो आप कोई भी चीज़ इसमें से करा सकते हो, अगर इस से भी related है, अगर आपक and research center, तो जो drug information research center है, तो यह काम में आता है आपका, जब आप अपना PG यह PhD वगरा करते हैं, तो इन सब का काम आता है, तो यह चीज़े भी आप यहाँ से देख सकते हो, कि कहां कहां पर यह सारे located है, ठीक है, क्योंकि आप जब thesis work करते हो, तो यह सारी चीज़े आपको नहीं मिल पाती है, कि कहां से हमारा testing हो सकता है, कहां से हमें drug अवेल हो सकती है, तो इस सारी information और research center जो है, वो भी यहाँ पर अवेल है, अब दोस्तों कोई भी अगर query या doubt है, तो जरूर मुझसे पूछेगा, इस वीडियो के नीचे मैं जरूर आपकी help करूँगा, और अगर और state के हैं, और उस state के बारे में भी जानना है कि कैसे आपको apply करना है, renewal कराना है, या transfer कराना है, तो वो चीज़े भी आप मुझसे पुछ सकते हैं, फिलाल के दोस्ते चैनल जरूर सब्सक्राइब करिएगा, साथे साथ जो हमारा telegram है, डूर academy उसमें भी हमसे जरूर जाइ थेंक्यू, टेक के बावाए